प्रदीब जी, बीजेपी अपने लिए लक्ष निरधारित करती है, हर चुनाओं में पहले से बढ़ा, ठीक है वो करें, कई राजों में उनको ऐसी अभूतपूर्व सफलताएं मिली हैं जैसे उत्तर प्रदेश हुआ, गुजरात हुआ, उत्तराकंड में सरकार रिपीट करन हुआ, जिसने लोगों को यह लगता है कि वाकई में यह जो काम असंभव समझे जाती थे अब तक, वो यह पार्टी कर सकती है, इसके पास वो तंत्र है, इनके पास नित्रित्व है, लेकिन फिर 2019 के चुनाओं की जब बात आती है, तो जैसे एक फैक्टर अभी सहयोग्यों का बताया गया, दूसरा फैक्टर बताया जाता है, सैचूरेशन का, कि भाजपा यहां से जादा और आगे कहां बढ़ेगी, यहां से रास्ता के बल नीचे जाता है, देखिए, यह सब बाते सही है, बीजेपी के साथ ही बिछड़ गये, एलाइंस कम से कम तीन बड़े राज्यों में, तो अभी हाली में जो है, पंजाब, बिहार और महाराष्ट में, उनके सहयोगी चले गए, इसके अलावा, मैंने एक दिन गिंती की थी, एक साथार सीटे लोगसबा की ऐसी है, जहां बीजेपी में उनमें से एक सो सत्तर सीटे जीती है, उसके आधार पर कहाई है, और अगर आगर यह से जाधा तर राज्य ऐसे हैं, डिजिटल मार्केटिंग को सीख कर आपके प्रोड़क्ट्स और सर्विसेस को दुनिया को बे 85-90% सीटे जीती थी, तो यह था 19 में सवाल था कि वहां तो आप सीट कम होनी ही है, तो इस आधार पर अगर विपक्ष है, इस तर्क पर कि बीजेपी जो है पीक कर गई है, अब नीचे आएगी, इसलिए हमको मौका मिलेगा, तो मुझे लगता है कि फिर मुश्किल हो, अग बीजेपी जो जीती थी, उसको फिर से हमको हासिल करना है, जहां हमारा जनाधार जादा है, जहां हमारा संगटन अच्छा है, जहां हमारे पास नेरेटिव है, फुल मिलाकर नेरेटिव बदलने की जरूरत है, पर दीब जी दोनों बातें कहती है, कॉंग्रेस पार्टी के दोनों धाराओं पर अपने तरक रखते है, वो सही होगियों की बात करते है, तो वो बिहार का और महाराज का स्पेसिफिक उधारन देते है, कहते हैं यहां पर जेडियू के और शिफसिना के बगार तो उत्ती सीटें केवल मुदी जी के नाम पर बीजेपी नहीं ला सकती, वो बंगाल का उधारण देते हैं कि जैसी प्रचंड जीत मम्ताव इनर्जी को तीसरी बार मिली है बीजेपी का सारा काडर जो लेफ्ट से आया था वापस लोट गया तो इसलिए बंगाल में भी सीटें कम होंगी और दूसरी और राहूल गांदी के आने से वो जिस नेरेटिव की आप बात कर रहे है वो विमर्ष बदला है और वो विमर्ष कहीं ना कहीं कॉंग्रेस पार्टी के पक्ष में राहूल गांदी के पक्ष में जा रहा है ऐसा कॉंग्रेस को लगता है देखिए बंगाल का सवाल है तो ये क्यों मालने कि BJP की बात जब हो रही है यहां saturate कर गई है अब आगे नहीं बढ़ेगी तो ये क्यों नहीं माना जाए कि TMC saturate कर गई है तरफ दोनों तरफ से चलेंगे ना मैं नहीं जानता कि डिजिटल मार्केटिंग को सीख कर आपके प्रोड़क्ट्स और सर्विसेस को दुनिया को बेचना चाहते हैं तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करें डिजिटल मार्केटिंग का एक्सपर्ट बनें कौन सैचुरेट कर गया है कौन घटेगा कौन बढ़ जाएगा वो तो मदाता तैक करेगा लेकिन दर्फ के आधार पर अगर आप बात गये तो आप याद कीजिए 2014 में तो बिहार में जेडी और आजेडी में से कोई साथ था नहीं बीजेपी के उसको अकेले 23 सीटे मिली थी और गडबंदर को 31 सीटे मिली थी तो इसलिए जो है और अभी 2022 में जो साथ राज्यों के चुनाव हुए उनमें से 5 बीजेपी जीती है सवाल ये नहीं कि कौन जीता कौन हरा चुनाव में हार जीत होती रहती है कोई पार्टी आज जीती है कल हारेंगी जो कल हारी थी वो आज जीतेगी सवाल ये है कि विश्वसनियता किसकी अभी आलोग जी ने जो मुद्दे गिनाए उनके सब मुद्दे साहिए मैं उनमें से किसी मुद्दे से असामत नहीं लेकिन सवाल ये है कि उन मुद्दों पर लोग कॉंग्रेस की बात सुनने और उससे ज़्यादा मानने को तयार है क्या अगर तयार है और सुनने मानने दोनों के लिए तो परिवर्तन होगा अगर नहीं है जो पिछले आठ साल से ज़्यादा तर जगहों पर दिखाई दे रहा है खास तोर से लोग समा चुनाओं में तो फिर कॉंग्रेस के लिए मुश्किल इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी निउस गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर